Hello everyone, welcome back to my channel. This is Sheeba Malik over here. आज का हमारा जो टॉपिक है वो है NURSING PROCESS. Okay, nursing field में जो NURSING PROCESS है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है थ्योरेटिकल पार्ट से भी, और जब क्या है हम क्लिनिकल जाते हैं तब भी क्या NURSING PROCESS बहुत इंपॉर्टेंट होता है। Okay, so let's start NURSING PROCESS. Nursing से आप सबको पता है, I hope nurse क्या है। नेक्स्ट आता है प्रोसेस, तो पढ़ते हैं। The word process means The word process means steps used towards particular action. Means process क्या है, कुछ steps हैं जो हम किस चीज़ के लिए यूज करते हैं, कुछ पर्टिकुलर एक्शन के लिए। ओके, नेक्स्ट है when the word NURSING PROCESS comes it means, means जब कौन सा वर्ड आता है हमारा NURSING PROCESS words आता है तो उसका मतलब क्या होता है, प्लान्ड STEPS. ठीक है, प्लान्ड का मतलब है कि वो पहले से ही हम क्या करते हैं, प्लान्ड करके रखते हैं कुछ STEPS, उसे हम क्या बोलते हैं, NURSING PROCESS. And actions directed to meet the need of the patient. Obvious है, हम जो भी प्लान करेंगे, जो भी हम STEPS लेंगे वो किसके लिए लेंगे, पेशेंट के लिए, कि जो पेशेंट है उसकी जो नीड्स हैं वो फुलफिल हो सके। तो जो NURSING PROCESS है वो क्या होता है, एक प्लान्ड STEPS है या एक्शंस है जो किस चीज़ के लिए हम यूज़ करते हैं, to meet the need of the patient. Patient जो है उसकी नीड को फुलफिल करने के लिए। ओके, तो नेक्स्ट हमारे पास है कि NURSING PROCESS क्या होता है। It is the systematic process. की NURSING PROCESS क्या है, एक सिस्टमैटिक प्रोसेस है। मीन्स ये क्या चलता है, सिस्टम वाइज चलेगा, स्टेप वाइज चलेगा। Okay, in which firstly problem is identified, जिसमें क्या होता है कि पहले हम पेशेंट की प्रॉब्लम को क्या करेंगे, आइडेंटिफाई करेंगे, देखेंगे कि पेशेंट की प्रॉब्लम क्या है। Then according to the problem, उसके बाद क्या करेंगे, जब हमें प्रॉब्लम, पेशेंट की प्रॉब्लम को हमने आइडेंटिफाई कर लिया, हमें पता चल गया, उसके बाद हम क्या करेंगे, planning and implementation is done. उसके बाद हम क्या करते हैं, प्लान करेंगे और फिर इम्प्लीमेंट करेंगे। देखो कॉमन सी बात है, अब हमारे पास पेशेंट आया, ओके, जब तक हमें उसका डायग्नोज नहीं पता चलेगा, उसकी प्रॉब्लम नहीं पता चलेगी, तब तक हम उसके लिए कुछ प्लान नहीं कर सकते। ठीक है, तो वही होता है NURSING PROCESS भी कि एक सिस्टमेटिक प्रोसेस है जिसे हम पहले पेशेंट की जो प्रॉब्लम है उसको आइडेंटिफाई करेंगे और उसके बाद उसकी प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग, प्रायोरिटी के अकॉर्डिंग उसकी क्या करेंगे, हम प्लानिंग करेंगे और इम्प्लीमेंटेशन करेंगे। ओके, now next हमारे पास आती है ऑब्जेक्टिव, कि NURSING PROCESS को करने का ऑब्जेक्टिव क्या है, हम क्यों करते हैं। ठीक है, फर्स्ट है टू मेंटेन द हेल्थ। अगर हम किसी का क्या है NURSING PROCESS बना रहे हैं, एनसीपी बना रहे हैं, तो हम उसकी हेल्थ को क्या है मेंटेन कर सकते हैं। वो हम ऐसे मेंटेन कर सकते हैं because जब हम NURSING PROCESS करते हैं पेशेंट का, जब एनसीपी नर्सिंग केयर प्लान बनाते हैं तो हम उसमें पेशेंट की जो प्रॉब्लम होगी उसको आइडेंटिफाई करते हैं। ऑब्वियस है, जब हमें प्रॉब्लम के आइडेंटिफिकेशन हो गया, प्रॉब्लम के बारे में पता चल गया, तो हम उसकी क्या वैसे ही प्लान करेंगे और केयर करेंगे। तो ये किस चीज़ में हेल्प करता है, हेल्थ को मेंटेन करने में और हेल्थ को प्रमोट करने में। Then to prevent from disease, और किस चीज़ से बचाता है, डिजीज़ से बचाता है। ऑब्वियस है, हमें प्रॉब्लम का पता है, अब हम उसकी उसी तरह से केयर कर रहे हैं, उसका प्लान, प्लानिंग कर रहे हैं, तो उसको हम उस डिजीज़ से भी प्रिवेंट कर सकते हैं।
Next to help in early recovery. Obvious है, जब हम उसकी प्रॉब्लम पता है, हम उसकी अच्छे से केयर कर रहे हैं, उस प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग केयर कर रहे हैं, तो क्या है वो उसकी हेल्प कर सकता है NURSING PROCESS किस चीज़ में, अर्ली रिकवरी होने में। ओके, now next हमारे पास आते हैं NURSING PROCESS के STEPS कि कितने इसके STEPS होते हैं, कैसे कैसे होते हैं। ओके, तो इसमें जो, इसमें जो टोटल STEPS है वो 6 है, 1 2 3 4 5 एंड 6। ओके, तो फर्स्ट स्टेप जो रहता है NURSING PROCESS का वो होता है हमारा ASSESSMENT। ओके, ASSESSMENT से ही समझ में आ रहा है कि हम क्या करेंगे, असेस करेंगे इसमें किस चीज़ को, पेशेंट को, पेशेंट की प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई। नेक्स्ट आता है NURSING DIAGNOSIS। अब जब हमें क्या मिल गया, पेशेंट के हमने यहाँ पे प्रॉब्लम को क्या किया, आइडेंटिफाई किया, ठीक है। जब प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई कर लिया तो हम क्या बनाएंगे, NURSING DIAGNOSIS बनाएंगे पेशेंट के, ठीक है, जो प्रॉब्लम है उससे रिलेटेड। नेक्स्ट हमारा क्या आएगा, GOAL। अब हमने क्या प्रॉब्लम भी पता चल गई, हमने डायग्नोज भी बना लिया, अब हम बनाएंगे अपना GOAL सेट करेंगे। ऑब्वियस अगर किसी पेशेंट को फॉर एग्जाम्पल पेन हो रहा है, ठीक है, पेन हो रहा है, हमने पहले ASSESSMENT करा, हमने देखा पेशेंट को क्या है, पेन हो रहा है, हमने डायग्नोज कर लिया। अब हमारा GOAL क्या रहेगा कि हम उस पेन को क्या करें, रिड्यूस करें। नेक्स्ट आता है PLANNING। अब हम इसमें क्या करते हैं, इस स्टेप में हम प्लान करते हैं। फॉर जैसे हम एग्जांपल लेके चल रहे हैं कि पेशेंट को क्या है, पेन हो रहा है, हमारा जो, अ, GOAL रहा वो क्या रहा, टू रिड्यूस पेन। ओके, तो अब हम इसमें प्लान करेंगे कि हम पेन को रिड्यूस करने के लिए क्या-क्या प्लान कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट हमारे पास आता है IMPLEMENTATION। IMPLEMENTATION में हम क्या करते हैं, जो हमने इसमें प्लान करा, जो हमने इसमें प्लान करा वो हम इसमें क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे, इंप्लीमेंट करेंगे। ओके, लास्ट हमारा जो स्टेप रहता है वो रहता है EVALUATION। नाम से समझ में आ रहा है, EVALUATION मीन्स हम इसमें क्या करेंगे, इवेलुएट करेंगे। हमने जो भी, अ, डायग्नोज बनाया, जो हमने GOAL करा, फिर हमने PLANNING करी, इंप्लीमेंट करा, उसके बाद हम ये सब चीज़ें क्या करेंगे, इवेलुएट करेंगे जो हमने PLANNING करी है, जो हमने पेशेंट को केयर दी है, ठीक है, जो हमने GOAL सेट करा था, क्या वो फुलफिल हुआ या नहीं हुआ। ओके, I hope आपको इतना समझ में आया होगा। अब वन बाय वन हम क्या पढ़ेंगे, STEPS के बारे में पढ़ेंगे। ओके, फर्स्ट स्टेप अभी हमने क्या पढ़ा था, ASSESSMENT। ठीक है, तो ASSESSMENT क्या है, एक सिस्टमेटिक प्रोसेस है, ऑब्वियस है, एक सिस्टम के वाइज ही इसमें सारे STEPS चलेंगे। ठीक है, which require skilled observation. ASSESSMENT के लिए क्या चाहिए, स्किल्ड ऑब्जर्वेशन चाहिए एंड थ्योरेटिकल नॉलेज चाहिए। ठीक है, अगर किसी को अच्छे से ऑब्जर्व करना नहीं आता, अगर उसकी जो थ्योरेटिकल नॉलेज है वो पुअर है, तो वो क्या है, हमारे पेशेंट के डायग्नोज को इफेक्ट कर सकती है। तो हमें ASSESSMENT के लिए क्या है, जो, जो भी ASSESSMENT कर रहा है, जो भी हेल्थ वर्कर है, वो क्या होना चाहिए, स्किल्ड ऑब्जर्वेशन, उसकी स्किल्ड अच्छी होनी चाहिए और थ्योरेटिकल नॉलेज होनी चाहिए। ओके, नेक्स्ट आता है ASSESSMENT. जो ASSESSMENT है वो टू पार्ट्स में डिवाइड होता है। फर्स्ट है सब्जेक्टिव एंड सेकंड है ऑब्जेक्टिव। ओके, जो सब्जेक्टिव होता है it is given by the patient. Means जब हम NURSING DIAGNOSIS बनाते हैं, जब हम नर्सिंग केयर प्लान बनाएँगे तो हम ऑब्वियसली पेशेंट से पूछेंगे ना कि आपको क्या दिक्कत हो रही है, आपको कैसा हो रहा है, तो वो क्या है हमारा सब्जेक्टिव ASSESSMENT, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल हम पेन की बात लेकर चल रहे थे, ठीक है, हम आपने गए, आप पेशेंट के पास पूछोगे अच्छा आपकी तबीयत कैसी है, पेशेंट ने बोला मुझे पेन हो रहा है, तो मीन्स वो क्या हुआ हमारा सब्जेक्टिव ASSESSMENT हुआ कि हमने जो, जो भी वहाँ से हिस्ट्री ली, जो डाटा कलेक्ट करा वो किसने दिया हमें, पेशेंट ने। नेक्स्ट हमारे पास आता है ऑब्जेक्टिव। ऑब्जेक्टिव क्या है, collected by the observation. Means जो भी पेशेंट को ऑब्जर्व कर रहा है, जो ASSESSMENT कर रहा है हेल्थ वर्कर, वो डॉक्टर है, वो नर्सेज है, ठीक है, तो वो, अ, जो नर्स अपने उसमें लिख रही है, अपने साइड से लिख रही है, उसको हम क्या बोलते हैं, ऑब्जेक्टिव। मीन्स जो नर्स ऑब्जर्व कर रही है, ठीक है, पेशेंट ने तो बता दिया कि उसको पेन है, वो हमने लिख दिया सब्जेक्टिव, लेकिन जो नर्स है, जो वहाँ पे ऑब्जर्वर है, वो नोट कर रहे हैं, वो क्या ऑब्जर्व कर रहे हैं पेशेंट के, अ, चेंज बिहेवियर में या फिर जो भी उसको पेन हो रहा है उसको हम क्या बोलते हैं, objective ASSESSMENT. Okay, now next हमारे पास जो आता है स्टेप वो है NURSING DIAGNOSIS। Okay, तो पढ़ते हैं NURSING DIAGNOSIS क्या होता है अकॉर्डिंग टू नंदा। किसके अकॉर्डिंग, नंदा के अकॉर्डिंग। नंदा क्या है, North American NURSING DIAGNOSIS Association. Okay, तो नंदा के अकॉर्डिंग NURSING DIAGNOSIS क्या होता है, a NURSING DIAGNOSIS is clinical judgement. क्या है, क्लिनिकल जजमेंट। ऑब्वियस है, NURSING DIAGNOSIS हम कब बनाएँगे, जब पेशेंट कहाँ आएगा, हॉस्पिटल में आएगा, तो ये क्या है, क्लिनिकल जजमेंट है अबाउट एन इंडिविजुअल। किसके बारे में, इंडिविजुअल के बारे में, फैमिली के बारे में और कम्युनिटी के बारे में। रेस्पॉन्सेज टू, जो किसके उस पर रेस्पॉन्स करेगा, एक्चुअल और पोटेंशियल हेल्थ प्रॉब्लम्स, ठीक है। तो NURSING DIAGNOSIS क्या है, क्लिनिकल जजमेंट है किस चीज़ की, किसके बारे में, इंडिविजुअल, फैमिली और कम्युनिटी के बारे में। रिस्पॉन्सेज टू एक्चुअल और पोटेंशियल हेल्थ प्रॉब्लम्स, जो किसके रिगार्डिंग रिस्पॉन्स करता है हमारी एक्चुअल और पोटेंशियल, जो भी किसी एक इंडिविजुअल की क्या है, एक्चुअल और पोटेंशियल हेल्थ प्रॉब्लम्स है। ओके, तो नंदा के अकॉर्डिंग जो है NURSING DIAGNOSIS ये होता है। तो नेक्स्ट हमारे पास NURSING DIAGNOSIS में क्या है कि the term diagnosis, क्या जो टर्म है diagnosis divided into two parts. जो डायग्नोसिस टर्म है वो टू पार्ट्स में डिवाइडेड है। फर्स्ट है हमारी NURSING DIAGNOSIS एंड नेक्स्ट हमारे पास है मेडिकल डायग्नोसिस। तो इसमें क्या है, देखो जो NURSING DIAGNOSIS है मीन्स जो नर्स, जो नर्सिंग स्टाफ है वो और जो क्या है मेडिकल स्टाफ है वो, तो ये दोनों पर्सोनल क्या करते हैं, वर्क टुगेदर, एक साथ काम करते हैं किस चीज़ के लिए, discuss finding with each other. Okay, obviously जो भी फाइंडिंग्स आई नर्सिंग, नर्सिंग जो नर्सिंग स्टाफ है उसने अपने डायग्नोज बनाए, उसने अपने अलग से फाइंडिंग निकाली, ठीक है। उसके बाद हमारे पास क्या है, मेडिकल, अ, मेडिकल डायग्नोसिस बनाए, जो मेडिकल स्टाफ है उसने अपने क्या करा, लाइक डॉक्टर्स हैं, ठीक है, इसमें हम नर्स को लेंगे, इसमें हम डॉक्टर्स को लेंगे, ठीक है। तो वो क्या करेंगे, अपनी अपनी फाइंडिंग्स उन्होंने निकाली, उसके बाद वो एक साथ वर्क करते हैं किस चीज़ के लिए कि जो फाइंडिंग आई है वो क्या है, उसका आउटकम क्या आया और आगे वो क्या पेशेंट के केयर के लिए कर सकते हैं। ओके, Now next हमारे पास आता है टाइप्स ऑफ NURSING DIAGNOSIS, कि जो NURSING DIAGNOSIS है वो कितने टाइप्स के होते हैं। ऑब्वियस अलग-अलग टाइप्स के होंगे, ठीक है। तो लोग पढ़ते हैं। फर्स्ट है एक्चुअल NURSING DIAGNOSIS। फर्स्ट क्या है हमारा? एक्चुअल NURSING DIAGNOSIS। तो ये क्या होता है? A patient problem that is present at the time of assessment. इसका मतलब है कि जब हमने क्या करा, पेशेंट का ASSESSMENT करा, हमने पढ़ा था ना फर्स्ट स्टेप ASSESSMENT, जो हमारे दो पार्ट में डिवाइड था, सब्जेक्टिव एंड ऑब्जेक्टिव, ठीक है। तो जो मतलब क्या थी, जो प्रॉब्लम उस टाइम प्रेजेंट थी हमारी, उसे हम क्या बोलते हैं? Actual NURSING DIAGNOSIS। Okay, a patient problem that is present at the time of ASSESSMENT। Next इसमें आता है कि based on the presence of sign and symptom, जो हमारा एक्चुअल NURSING, जो हमारा एक्चुअल NURSING DIAGNOSIS होता है वो किस चीज़ पे बेस्ड होता है? साइन एंड सिम्टम्स पे। ओके, कि पेशेंट के साइन एंड सिम्टम्स क्या हैं। नेक्स्ट जो आता है हमारा वो है potential NURSING DIAGNOSIS। Potential NURSING DIAGNOSIS क्या होता है? Evidence about a health, evidence about a health problem is incomplete और अनक्लियर। मींस हेल्थ प्रॉब्लम से रिलेटेड जो भी क्या है एविडेंस है, जो प्रूफ है उसका, ठीक है, वो क्या है, या तो वो इनकम्प्लीट है या फिर वो क्या है, अनक्लियर है। मीन्स सही से हमें उस पेशेंट का डायग्नोज नहीं पता, तो हम तब क्या बनाते हैं, पोटेंशियल NURSING DIAGNOSIS। Okay, now हमारे पास NURSING DIAGNOSIS का थर्ड टाइप आता है रिस्क NURSING DIAGNOSIS। इसके नाम से समझ में आ रहा है कौन सा है, रिस्क। इसमें क्या है, problems does not exist, means इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती। No sign and symptoms are present, ना तो कोई प्रॉब्लम है ना कोई साइन एंड सिम्टम्स है, but the presence of risk factor, लेकिन क्या है, रिस्क फैक्टर है। मीन्स कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई साइन सिम्टम शो नहीं कर रहा, बट हमें क्या है, रिस्क है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, रिस्क NURSING DIAGNOSIS। नाउ जो हमारे पास नेक्स्ट स्टेप आता है NURSING PROCESS का वो है गोल। फर्स्ट हमने पढ़ा ASSESSMENT, सेकंड हमने पढ़ा NURSING DIAGNOSIS, अब थर्ड है हमारे पास गोल। गोल क्या है? Provide direction for selection of appropriate NURSING intervention। Means जो गोल है वो क्या करता है, डायरेक्शन प्रोवाइड करता है किस चीज़ को सिलेक्ट करने में, अप्रोप्रिएट NURSING PLANNING, ठीक है। ऑब्वियस है हम जब भी कुछ काम करने जाते हैं तो उसका एक गोल होता है, जब हमारे पास उसका कोई गोल होगा तो हम उसे अच्छे से प्लान कर सकते हैं। तो ऐसा ही इसमें है कि जब हम पेशेंट की केयर के लिए प्लान करते हैं कुछ, तो हमें क्या बनाना पड़ता है, पहले गोल बनाना पड़ता है, ठीक है। लाइक मैंने आपको अभी पीछे, पीछे, पीछे एग्जांपल दिया था कि, अ, पेशेंट को पेन है, तो हमें उसका हमारा गोल क्या रहेगा, to reduce the pain, patient के पेन को कम करना हमारा क्या रहेगा, गोल रहेगा, ठीक है। फिर उसके ही अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं, अपनी प्लानिंग करते हैं। नेक्स्ट हमारा स्टेप जो आता है फोर्थ, वो रहता है planning। Main goal of planning is, जो मेन गोल है किस चीज़ का प्लानिंग का, वो क्या है, to provide cheap and best care to the patient, ठीक है। जो प्लानिंग है उसका मेन गोल क्या रहता है कि वो अपने पेशेंट को, जो नर्स है वो अपने पेशेंट को क्या है, एक cheap and best care provide करे।
ओके, तो मीन्स पहले हम अपना गोल बनाएंगे, जब हमारा गोल सेट हो जाएगा उस इस गोल के अकॉर्डिंग हम क्या करेंगे, PLANNING करेंगे। ओके, नाउ जो नेक्स्ट NURSING PROCESS के STEPS है वो रहेगा हमारा IMPLEMENTATION। जो IMPLEMENTATION it is according to the PLANNING। Obvious है, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि जो भी हम प्लान करते हैं, पहले हम प्लान करेंगे, और देखो कॉमन सी बात है, पहले हम किसी चीज़ का गोल बनाएंगे कि हमें ये काम करना है, फिर हम उसका क्या करेंगे, एक प्लान बनाएंगे, और प्लान करने के बाद हम क्या उसे अप्लाई करते हैं, तो वही है हमारा IMPLEMENTATION। ठीक है, कि पहले हम प्लान करेंगे फिर हम क्या करेंगे, इंप्लीमेंट करेंगे, अप्लाई करेंगे। नेक्स्ट आता है EVALUATION। EVALUATION क्या है, लास्ट स्टेप होता है हमारे NURSING PROCESS का, और ये क्या होता है, this indicates the response of nursing care. ये क्या इंडिकेट करता है, रिस्पॉन्स किस चीज़ का, NURSING केयर का, and the success of the plan. Means जो भी, अ, पेशेंट को केयर दी गई है, NURSING केयर प्रोवाइड की गई है, ठीक है, या फिर फॉर एग्जांपल जो भी हमने पेशेंट के लिए क्या है प्लान किया था, वो उसका आउटकम क्या आया, वो कितना सक्सेस रहा। मीन्स जो भी हमने पेशेंट को केयर प्रोवाइड करी है उसका रिजल्ट क्या रहा, क्या उसका आउटकम आया, वो होता है हमारा EVALUATION। ओके, अ, जो, जो NURSING PROCESS होता है इसके मेनली हमारे जो होते हैं 5 STEPS ही रहते हैं। गोल को हम इसमें एज सच इंक्लूड नहीं करते, बट जब हम NURSING केयर प्लान बनाते हैं तो उसमें हमारा गोल आता है, इसलिए मैंने आपको इसमें गोल भी समझा दिया। ओके, तो ये था आज का हमारा, अ, टॉपिक NURSING PROCESS। I hope आपको समझ में आया होगा। मेरी वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you. और जो इसका NURSING केयर प्लान का फॉर्मेट है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी।